देखिए बिल्कुल प्लेन, ऐसी प्लेन आपकी हाथ से भी साड़ी में fall लगाएंगे ना तो नहीं आएगा और कहीं पर भी आपको कोई सिलाई नहीं दिखेगी, कुछ नहीं दिखेगा। तो इस तरीके से आप पाँच मिनट में fall लगा सकते हैं और कहीं पर भी पार्टी अटेंड करने जा सकते हैं। ये जो fall लगती है ना, जब तक आपकी साड़ी फट नहीं जाएगी तब तक ये fall उखड़ने वाली नहीं है। तुरपई क्या होता है, जरा सा एक धागा खींचा जाता है तो पूरी fall निकल जाती है, ठीक है। यानी अगर आपने यहाँ से इतना सा इधर रख लिया तो यहाँ झोल आ जाएगा और वो आखिरी तक चले जाएगा, और अगर इधर रख लिया ऐसे जरा सा तो इस fall में झोल आ जाएगा और पूरी साड़ी में बेकार लगने लग जाएगा। namaskar doston, चलिए आज देखते हैं हम कि साड़ी पर fall कैसे लगाएंगे। लेकिन साड़ी पर fall लगाने से पहले आपको समझ लेना है कि ये जो fall रहती है ना, जब हम अर्जेंट में लगाते हैं पाँच मिनट में, तब ये जो fall रहती है ये रूबिया की रहना चाहिए। ऐसे जैसे ये पेटीकोट का कपड़ा आता है, इस प्रकार की कॉटन fall आती है ना, वो नहीं लगाना है यहाँ पर। तो रूबिया fall आपको मिल जाएगी बाज़ार में, तो रूबिया fall ले लेना है पहले। और फिर आपको क्या करना है, जैसे आपने साड़ी खरीद के लेके आ गए तो ऐसे साड़ी को खोल लेना है पहले। ये देखिए, ये साड़ी को हमने पूरी खोल दी है। अब आपको क्या करना चाहिए पहले, ताकि आपसे कभी भी कोई गलती ना हो। अगर अपन घर पे fall लगा रहे हैं तो देखिए, जैसे यहाँ पर ये ब्लाउज़ का पीस जुड़ा हुआ है और हमको डिजाइन के लिए कपड़ा भी निकालना है, तो सबसे पहले हमको क्या देखना है, लगभग हमारी जो साड़ी रहती है ना, पाँच मीटर और बीस सेंटीमीटर बचना चाहिए। अगर उससे कम है तो आपको साड़ी का कपड़ा नहीं काटना है। यहाँ पर ऐसे मेजरमेंट करेंगे हम। अब ये देखिए, कुल में पाँच मीटर साड़ी है, ठीक है। मतलब हमारे पास इस कपड़े को निकालने का कोई भी चांस यहाँ पर नहीं बचता है, ठीक है। तो हम सीधा ब्लाउज निकाल लेंगे यहाँ से। देखिए, यहाँ से खोलकर बीच में से बॉर्डर को काट लेंगे।
अब ये हमारा ब्लाउज पीस अलग निकल गया है। अब जो जो ऐसी साड़ियाँ रहती है ना, इसको जैसे नरम कपड़े आते हैं ना सलवार सूट के, उस टाइप की रहती है, तो इनमें सल आते हैं। तो कभी भी इनमें क्या है, पीको नहीं करना चाहिए। अपनी डायरेक्ट सिलाई मशीन से इसको मोड़ लेंगे ना तो ये ऐसे बल नहीं खाएगी, ठीक है। तो देखिए पहले इसको मोड़ेंगे और फिर आपको सिखाऊंगा कि इस पर फॉल आप पाँच मिनट में सिलाई मशीन से ही कैसे लगा सकते हैं, क्योंकि ये कपड़ा देखिए तनने वाला है, तो इसको कैसे लगाना चाहिए। चलिए मशीन पर चलते हैं और देखते हैं। पहले आपको इस कपड़े को एक बार ऐसे खाली मोड़ लेना है इस प्रकार से, और इस पर सिलाई मशीन चला लेना है। मैंने सिलाई मशीन में धागा पहना लिया है मैचिंग। ये बॉर्डर के पास में आकर आराम से चलाएंगे सिलाई, क्योंकि बॉर्डर के अंदर देखिए क्रिस्टल लगे हैं तो सुई टूटने का डर रहता है, तो आराम से ऐसे सिलाई चलाना है। ये देखिए मैंने इसको एक बार मोड़ दिया है आराम से। अभी ये कहीं पर भी खिंचाव नहीं है साड़ी के अंदर। और अब इसको क्या करेंगे हम, ऐसे डबल फोल्ड कर देंगे यहाँ से वहाँ तक, ऐसे पलटाएंगे और इस पर सिलाई चला देंगे। ये देखिए पूरी तरह से ये मुड़ गई है और कहीं से भी बल नहीं खा रही है, ठीक है। अब लगाना है इस पर फॉल। फॉल लगाना है हमको जिधर हमारी बॉर्डर रहती है ना नीचे इस तरफ से, ठीक है। तो साड़ी को कैसे रखना चाहिए, ऐसे रख लेंगे। अभी देखेंगे हमारे को जो सिलाई चलाना है ना, हमने सिलेटी धागा लगाया है, तो ये इस कत्थई वाले पर सिलाई नहीं लगाना, हमको कहाँ लगाना है, जहाँ पर ये सिलेटी भाग है, ठीक है। और ये जो नीचे पाइपिंग का कपड़ा है ना, इसका मुड़ने का भी डर रहता है, तो फॉल को हम थोड़ी सी ऊपर करके लगाएंगे, ठीक है। तो देखिए कहाँ से लगाते हैं, ऐसे रखेंगे। जब भी आप साड़ी में फॉल लगाएंगे ना तो कुछ मेजरमेंट करने की ज़रूरत नहीं रहती है, सिर्फ आपको क्या करना चाहिए, ऐसे एक हाथ रखना है यहाँ पर और एक चौक का निशान लगा लेना है, ठीक है। ये कितने इंच हुआ, ये आठ इंच है। आठ इंच आपको छोड़ देना है बाहर तरफ कपड़ा, और आठ इंच के बाद में साड़ी में फॉल लगाना शुरू करना है।
ये फॉल है हमारी और ये रूबिया फॉल है। मैंने पहले ही कहा है कि कॉटन की फॉल को ऐसे अर्जेंट में नहीं लगाना है, ठीक है। उसको धोना पड़ता है, रात भर भिगाना पड़ता है, फिर प्रेस करना पड़ता है, तब लगाना पड़ता है। लेकिन जब हमें कहीं अर्जेंट जाना है तो आपको रूबिया फॉल लाना है या फिर टेरीकॉट वाली फॉल लेना है, ठीक है। तो इसको देखिए ऐसे मोड़ना है, लगभग एक इंच से ऐसे मोड़ लेंगे, ठीक है। ये मुड़ गई। अब हमको इस पर सिलाई चलाना है। तो देखना आप सिलाई चलाने में मैं आपको जानकारी दूंगा कि कहीं पर भी अपनी साड़ी में रिंकल फॉल नहीं आएंगे, ठीक है। इस तरह से आपको लगाना सिखाऊंगा, तो पूरा वीडियो देखना, बहुत अच्छी जानकारी आज मिलने वाली है आपको। मैं बताऊंगा आपको कि उस तरफ जहां मोड़ेंगे ना, वहां पर आपको इस कपड़े को बाहर कितना रखना है, अंदर कितना रखना है। अगर वहां पर ज़रा भी कपड़े में आपने इधर उधर कर दिया तो आपकी साड़ी में रिंकल आ जाएंगे, ठीक है। तो ध्यान देना, उस तरफ जब जाएंगे तो कहाँ से हमको इस कपड़े को कैसे रखना है। तो चलिए इसको लगाते हैं। मैंने पहले ही कहा है कत्थई वाली बॉर्डर बाहर छोड़ना है, तो ऐसे रख लेंगे कत्थई वाली बॉर्डर के यहाँ पर, और इस पर सिलाई चलाएंगे। और देखिए ये जो कपड़ा रहता है ना, जैसे ये प्रिंटेड, इसके अंदर सिलाई दिखती भी नहीं है। तुरपाई करते हैं, जैसी तुरपाई दिखती है वैसे ही इसकी सिलाई दिखती है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी देखिए ये जो कपड़ा है बाहर जितना है ऐसे खींचना है बरोबर से, और हमको ऐसे लगाना है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। फिनिशिंग के कारण आपको ये जो बाहर दिख रहा है ना फॉल का धागा, इसको भी ऐसे अंदर मोड़ लेना है। देखिए जो भी काम हम करते हैं ना उसमें फिनिशिंग चाहिए, है ना, फिनिशिंग बहुत ज़रूरी है। ऐसे ही सिलाई चलाऊंगा रेगुलर। और एक और चीज़, ये जो फॉल लगती है ना, जब तक आपकी साड़ी फट नहीं जाएगी तब तक ये फॉल उखड़ने वाली नहीं है। तुरपई क्या होता है, जरा सा एक धागा खींचा जाता है तो पूरी फॉल निकल जाती है। किन लोगों की फॉल निकल जाती है तुरपई करने के बाद, मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताना। अभी देखिए मैंने यहाँ पर बिल्कुल अंदर इस धागे को मोड़ दिया, तो यहाँ पर भी देखिए कितनी फिनिशिंग है फॉल लगाने में। और इस तरफ भी देखिए आपको कहीं पर कोई रिंकल झोल नहीं दिखने वाला। अब मैं इसी तरह से पूरी फॉल को लगा लूँगा। ध्यान देना हाथों के ऊपर कि मैं कपड़े को कैसे खींच रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं।
अभी देखिए हम यहाँ पर आ गए हैं एकदम बाहर की तरफ। अब यहाँ पर आप जो ये कपड़ा है ना, इसको बरोबर ध्यान से रखेंगे और ध्यान से रखने के लिए आपको सिर्फ ये देखना है, ये जो रहता है ना यहाँ से एक बिल्लास से डेढ़ बिल्लास के करीब, यही डिसाइड करेगा कि आपकी साड़ी में रिंकल आएंगे, झोल आएंगे या नहीं आएंगे। ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूँ क्या चीज़ ध्यान देना है। ये जो कपड़ा है इसको ऐसे मोड़ेंगे यहाँ पर, ठीक है। पहले सिलाई हम यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। अब हम साड़ी को ऐसे पलटाएंगे। ध्यान से देखना, यहीं पर सारी साड़ी में रिंकल झोल आने की प्रॉब्लम आ जाती है। कई लोगों की कमेंट रहती है कि साड़ी को कितने भी अच्छे मशीन से लगाओ तो उसमें झोल आ जाता है। यहाँ पर देखिए ऐसे, ये जो फॉल है ना, इसको ऐसे रखना है अपने को बरोबर से, और यहाँ पर ये यहाँ से यहाँ तक बस इतना ध्यान दे लेना है। इस भाग को ऐसे मोड़ लेंगे सीधे से, ऐसे रख लेंगे यहाँ पर, ये देखिए ऐसे, ठीक है। थोड़े अच्छे से इस पर ऐसे नाखून लगा लेंगे। अब देखेंगे इस कपड़े पर, देखिए कई बार क्या होता है, कोई उठाता है ऐसे लगा लेगा, अगर ऐसे यहाँ पर लग गया और इस कपड़े में एक बार एक रिंकल आ गया तो पूरी साड़ी में फॉल में सल ही सल आ जाएंगे। तो यहाँ पर जब कपड़ा हम रखते हैं ना, तब पूरा ध्यान रखना है। देखिए इसको ऐसे रखना है बरोबर से, मैंने यहाँ पर भी देखिए बरोबर से रखा है, और बस इतनी सी जगह पर आपको ध्यान दे लेना है। यहाँ पर कोई भी रिंकल झोल नहीं आना चाहिए। आप यहाँ पर सिलाई चलाइए ऐसे। अब इधर सिलाई चलाएंगे, जब इस तरफ सिलाई चलाएंगे आप फॉल में कभी भी, तो हाथ को ऐसे रखेंगे, कपड़े को बाहर निकालेंगे और सिलाई चलाएंगे। ये देखिए ऐसे ऐसे कपड़े को बरोबर निकाल देंगे। अभी देखिए इस कपड़े को बरोबर से ऐसे जमा लेना है, बरोबर से यहाँ तक ऐसे, बस ऐसे चलाते जाइए सिलाई। दोनों हाथों को बरोबर रख लीजिए, कपड़े को बरोबर रख लीजिए ऐसे।
और देखिए यहाँ पर भी बरोबर ऐसे मोड़ लीजिए, जहाँ तक हमारा कपड़ा आ रहा है वहीं पर रख लेंगे। और मैंने क्या कहा, यहाँ पर कोने में अंदर मोड़ना है कपड़े को बरोबर से ऐसे। अब देखिए ये फॉल हमारी लग चुकी है, कैसे लग रही है ज़रूर बताना। इस तरफ मैंने पलटाया, यहाँ पर देखिए कहीं पर भी कोई रिंकल झोल नहीं दिखेगा आपको। पूरी की पूरी फॉल को आप यहाँ से वहाँ तक देख सकते हैं। देखिए बिल्कुल प्लेन, ऐसी प्लेन आपकी हाथ से भी साड़ी में फॉल लगाएंगे ना तो नहीं आएगा और कहीं पर भी आपको कोई सिलाई नहीं दिखेगी, कुछ नहीं दिखेगा। तो इस तरीके से आप 5 मिनट में फॉल लगा सकते हैं और कहीं पर भी पार्टी अटेंड करने जा सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना, अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स पर लिख कर बताना और लाइक ज़रूर करना ताकि आने वाले नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।